hello friends एक बार फिर से B अलू का हल्वा बनाने के लिए हमें जिन जिन चीजों की आवशकता है, आई हम एक बार देख लेते हैं, सबसे पहले हमने ये चार आलू, अभी फ्रेश यूबाले हैं, चार आलू उबाल कर उन्हें हमने ऐसे कदु कस कर लिया हैं, फिर हमें चाहिए मुणफुली, आदी कटोरी हमने मुणफुली ली है, औ और उसका हमने बारिक पाउडर बना लिया है फिर हमें चाहिए आधा कटोरी सूखा नारियल जिसे हमने मिक्सी में छोटी-छोटी टुकडों में डाल कर और ऐसे बारिक पेस बारिक पाउडर बना लिया है पांस चार पांस चमच हमें देसी की चाहिए आलो को भुनने के पाउडर हमने उसको पूट लिया पाउडर बना लिया एक कटोरी चीनी और दो चम्मश्च टू टेबल स्पून खोया हमने घर पर ही बनाया है दूद को गढ़ा करके और एक कप दूद चाहिए तो फ्रेंड्स आईए हम बनाते हैं आलू का अलवा प्रेंड्स यह कढ़ाई हमने गैस पर रख दिया है और अब हम इसमें देसी की टाल देंगे देसी की डालने के बाद हम इसमें आलू टाल देंगे और हम इसे अच्छे से चला लेंगे अब आलू को अब बूने जाए जब तक यह बोल्डें ब्राउन नहीं तक अलू को बूनेंगे प्रेंट्स ही हमारे आलू बून जाए और हम इसी में यह मुंपली का पाउडर विडों ने शाबग मुंपली पीस कर पाउडर बनाया है हम उसको आलू के साथ में डाल कर भू अब हम इसमें चीनी डाल देंगे एक कटोरी चीनी और नारियल पिसा हुआ डाल कर खुब अच्चे से चला लेंगे मुझे जिसे हमारी चीनी डाल कर चला दिया है और हम अब इसमें यह ड्राइब फूट्स और छोटी लैची का पाउडर अबि टाल देंगे और एक कब दूद यह 1 कब दूद डाल कर अमच्छे से चला कर और इसे तनी जिसे हमारे चीनी इसमेई तो बच्चे जिसें इसमें अगर आपके पास खोया नहीं है तो मत डाली और अगर खोया है तो डाल लीजिए खोया कोई ज़रूरी नहीं है अगर आपके पास उपलब दो तो आप डाल सकती है अखो बच्चे से चला के हम इसे सर्व कर लेंगे तो फ्रेंड्स ये लीजिए आलू का हल्वा तयार है चाहे आप इसे ठंडा खाईए या गरम-गरम फ्रेंड्स हमने हल्वे में मुंफुली का पाउडर पीस कर मिलाया है तो उसे एक अलग ही टीस्ट आएगा आलू के हल्वे का आप बनाईएगा ज़रूर तो फ्रेंड्स आ कीज़े ऑर अपने अन्वा हमारे साथ शेर कीज़े अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगई तो आप इसे लाइक कीज़ेगा और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीज़ेगा और इसी तरह की और रेसिपी देखने के लिए आप मेरी चैनल को स house करना मत भूलिएगा तो फ् कर दो कि अल्ड कि और उल्ड कर बार झार को दो बदर कर दो बद्वे नाद कर दोका है उट लूसा कि जैना कि Bye